अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज के हमारी वीडियो में आप देखेंगे कि 2021 और 2022 में किस तरह के Heart Tuching Love Story Dramas नशर किए गए। इन Heart Touching Dramas की पसंदीदगी की शरह 100% रही और व्यूअर्स ने उन्हें इतना क्यों पसंद किया ये आपको हमारा काउंटडाउन देखकर मालूम होगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल दरार। दरार 2022 का लव स्टोरी ड्रामा है। इसमें जिब्रान एक ऐसे मर्द का किरदार अदा कर रहे हैं जिसके ढेरों गर्लफ्रेंड्स हैं और वो नाजायज ताल्लुकात पर यकीन रखता है, लेकिन माशरे में उसकी शख्सियत का ये वाला पहलू छुपा हुआ है। जिब्रान के साथ इस ड्रामे में मोमल शेख, आमिर खान, बहरोज सब्जवारी, शाहीन खान, सबीहा हाशमी, सीमी पाशा, हमजा तारिक और दीगर शरीक हैं। दरार नामी ड्रामे में सैयद जिब्रान शहीर अहमद का किरदार अदा कर रहे हैं, जो हकीकी जिंदगी में एमबीबीएस डॉक्टर है, लेकिन दौरान तालीम उन्हें एक्टिंग का शौक हो गया था। ड्रामे में शहीर अहमद एक खुश इखलाक और कामयाब बिजनेसमैन है, जो इरहा नामी लड़की से मोहब्बत में मुब्तला हो जाते हैं। बाद में जब इरहा की कजन सजल उसे मिलती है तो वो उसकी तरफ मुतवज्जे होता चला जाता है और फिर उसके साथ इश्क लड़ाना शुरू कर देता है। ड्रामा दरार में एक ऐसे मर्द को दिखाया गया है जो एक परफेक्ट शोहर है, आइडियल दामाद है, जबरदस्त भाई है, लेकिन उसके बावजूद औरतों से ताल्लुकात भी रखता है। वो इतना शातिर है कि उसने दुनिया के सामने अपना जो इमेज बना रखा है वो परफेक्शन का है, लेकिन उसकी जात में जो बुराइयां और कमजोरियां हैं वो अपनी जगह मौजूद हैं। ड्रामा सीरियल अगर। अगर 2022 का सीरियल है। इस ड्रामे की सबसे बड़ी खूबी यही है कि कोई किसी भी हवाले से धोखेबाज नहीं है। सब फितरत और माशरती रहन सहन के हाथों मजबूर हैं, लेकिन सब जिंदगी के हवाले से मस्बत तौर पर साबित कदम और मुस्तकिल मिजाज भी है। बाज़ औक़ात इंसान की मजबूरियां उसकी बुराइयां समझी जाती हैं। उसके समाजी हालात का बराह रास्त ताल्लुक मुआशी हालात से होता है। अगर मुआशी हालात ज़वाल का शिकार हों तो जिंदगी खानदानों के लिए अगर बन जाती है। जुगन काजमी एनी आपा का किरदार अदा कर रही हैं। एनी जिसने वालिद की वफात के बाद पढ़कर घर को संभाला, छोटे बहन भाइयों को पढ़ाया, खुद तरक्की करते करते टीचर से एक स्कूल प्रिंसिपल के ओहदे तक पहुंची। एक सेल्फ मेड औरत जब अपने वालिदैन के घर की जिम्मेदारी संभालती है तो उसकी अपनी जिंदगी और अपने घर को बसाने का मुनासिब वक्त गुजर ही जाता है या उसमें ताखीर हो जाती है, क्योंकि इस माशरे ने उम्र की एक खास हद तक का तयन करके उसमें इंसानी सोच को बर्फ की तरह जमा दिया है। इंसान नस्ल दर नस्ल उसमें से निकल ही नहीं पा रहा। ये कहानी उस बर्फ के सिल पे एक हथौड़े के मुतरादिफ है जिसका मकसद मजबूरियों को समझकर मौजूदा हालात को कबूल करते हुए उन्हें मोहब्बत के गीतों में बदल देता है। ड्रामा सीरियल तकदीर। तकदीर 2022 का Heart Touching serial है। ड्रामा तकदीर अफसाना तकदीर नहीं, बस बहाना तकदीर है, जिसको देखने के लिए एक खास घरेलू मिजाज चाहिए। ड्रामे में तीन घराने दिखाए जा रहे हैं। तीन घरानों का एक ही मसला है, रिश्ता।
यकीन कीजिए, सब घरानों को किसी नफ्सियाती डॉक्टर की अशद जरूरत है। रूमी अपने किरदार में शहजादियों, परियों जैसी फिट दिखाई दे रही है, जिसको बदनसीब साबित करने के लिए इतने सारे किरदार काम कर रहे हैं। हर किस्त में एक पुराना जुमला याद आता रहा, सास भी कभी बहू थी। लाडो से पाली इकलौती बेटियों को वालदैन और भाई घर में अगर कुछ नहीं सिखाते, उनको अमली जिंदगी से दूर रखते हैं, तो उनको तैयार रहना चाहिए कि उनकी बच्ची जिंदगी में धक्के खाकर और धोखे खाकर ही सीखेगी। जिंदगी जितनी जल्द शुरू कर दी जाए उतना जल्द जीना आ जाता है। इसके बरक्स एक तो आपने दूसरे की जिंदगी लाड प्यार में रुकी हुई है, दो इल्जाम तीसरे फरीक या नसीब पे लगा रहे हैं तो काफी नामुनासिब और नामाकुल जवाज है। इस कमी को बदनसीब कहकर खुद को तसल्ली तो दी जा सकती है, लेकिन सच्चाई से मुंह नहीं छुपाया जा सकता। ड्रामे में इस सच्चाई से मुंह छुपाकर एक अजीब मुअम्मा दिखाया जा रहा है कि रूमी के नसीब अच्छे नहीं, जबकि उसके नसीब में जिंदगी सीखना, उसे बरतना गलत वक्त और नामुनासिब जगह पर आया है। ड्रामा सीरियल गुड्डू। गुड्डू एक हार्ट टचिंग कहानी है। ड्रामा सीरियल गुड्डू में मरकजी किरदारों इबाद और नायाब की तलाक शक की बुनियाद पर हुई है और तलाक के बाद गुड्डू, नायाब और इबाद ज़हनी तौर पर बीमार होते जा रहे हैं। शक ऐसा बीज है जिसके साथ तबाही की फसल ही परवान चढ़ती है। ये वो मछली है जो जिंदगी के सारे तालाब को गंदा कर देती है। शक से इबाद और नायाब का घर खराब हुआ। इबाद की छोटी बहन सिद्रा का घर भी इस तरफ जा रहा है। तलाक के असरात घरों पे और बच्चों पे क्या होते हैं, यही इस ड्रामे में दिखाया गया है। गुड्डू जो मरकजी किरदार है, उसने पहले माँ की जुदाई का गम सहा और अब बाप की जुदाई और दादी और फुप्पी के रवैयों से उसने ना पढ़ने का फैसला किया और फिर उसकी लाइफ में ऐसा टर्निंग पॉइंट आता है कि ड्रामा देखने वाले भी हैरान रह जाएंगे। ड्रामा सीरियल रुसवाई। साल 2021 के हार्ट टचिंग ड्रामों की अगर बात की जाए तो ARY Digital नेटवर्क का ड्रामा रुसवाई सर फहरिस्त रहा। नाइला अंसारी के लिखे इस ड्रामे की हिदायतकारी रुबीना अशरफ ने की, जबकि सना जावेद ने अपनी लाजवाल अदाकारी से अपने किरदार को अमर किया। उन्होंने एक ऐसी लड़की सुमैरा का किरदार अदा किया जिसे चंद बदमाश उसके घर वालों के सामने अगवा करके ले जाते हैं और ज्यादती का निशाना बनाकर वापस भेज देते हैं। सुमैरा किस तरह अपने साथ होने वाले जुल्म के खिलाफ खड़ी होती है और कैसे सबके मशवरों के बरक्स इंसाफ के लिए अदालत का दरवाजा खटखटाती है। इन सब मौज़ूआत के अहाते ने इस ड्रामे को मकबूल और मारूफ बनाया। सना जावेद के साथ ड्रामे में मिकाल जुल्फिकार, मोहम्मद अहमद, उसामा ताहिर, सीमी राहिल और उस्मान पीरजादा ने भी अदाकारी के जौहर दिखाए। इस ड्रामे ने एक ऐसी मुआशरती बुराई की निशानदही की जो सबके सामने तो है, लेकिन इस पर बात हर कोई नहीं करता। ड्रामा सीरियल दिल मोमिन। दिल मोमिन एक जज्बात से भरपूर heart touching love story drama है। मोमिन का मरकजी किरदार अदा करने वाले फैसल कुरैशी कहते हैं कि ड्रामे का स्क्रिप्ट पहली बार ही पढ़कर वो इतने जज्बाती हुए कि रात गए रो पड़े थे। फैसल कुरैशी और मदीहा इमाम इससे पहले भी तीन मुख्तलिफ किरदारों में एक साथ काम कर चुके हैं, लेकिन इस ड्रामे में मदीहा ने उनके लिए एक मनफी रोल निभाया है। ड्रामे में मोमल शेख ने भी स्ट्रॉन्ग एंट्री दी और सबकी हमदर्दियां समेट ली। ड्रामे में एक टीचर को स्टूडेंट की तरफ से हरासा करते दिखाया गया। दूसरी तरफ वो अपनी कजन में इंटरेस्टेड है, लेकिन वो बहुत ही मजबूर हो जाता है कि वही करे जिसके लिए हालात उसे तंग कर रहे हैं। ड्रामा सीरियल सनफे आहन।
सिन्फ़ आहन एक हार्ट टचिंग सीरियल है। पाकिस्तानी फौज के शोबा ताल्लुकात आमा I S P R के तआवुन से बनने वाले ड्रामे को उमैरा अहमद ने तहरीर किया है, जिसकी वजह से ड्रामे के नाम ने ही इसे हाई रैंकिंग दे दी। इस ड्रामे की कास्ट में सजल अली, युमना जैदी, सायरा यूसुफ, कुबरा खान और रिमशा खान शामिल हैं। ड्रामे में ये खवातीन पेशा वराना महारत के साथ खुदकार हथियार चलाते भी नजर आ रही हैं। ड्रामे का आगाज परवेश के तारुफ से होता है, जो एक कबीले के गरीब घराने से ताल्लुक रखती है। उसके वालिद की जमीन कबीले के एक सरदार के पास रहन होती है। अगर परवेश कबीले के किसी भी बंदे से शादी कर ले तो कर्ज उतारा जा सकता है, लेकिन वो फौज में शामिल होना चाहती है। इसी तरह मुख्तलिफ लड़कियां दिखाकर उनको आर्मी का ख्वाब दिखाया है। ड्रामा सीरियल मोर महारा। मोर महारा एक इंतहाई हार्ट टचिंग कहानी है जो 10 मई को टीवी वन पर शुरू हुई है, जिसमें सोनिया हुसैन माहिर माहौलियात की लड़की का किरदार अदा करती दिखाई देंगी, जिन्हें फितरत से मोहब्बत होती है। वो पंजाब के रेगिस्तानी इलाके चोलिस्तान की एक लड़की का किरदार अदा करती दिखाई दी, जिन्हें कुदरत, जमीन और फितरत से हद से ज्यादा मोहब्बत होती है। ताहम उनके किरदार के ख्वाब इस वक्त हकीकत में बदलते हैं जब वो फितरत और माहौल का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए किरदार अदा करना शुरू करती है। वहाँ की खवातीन बहुत सारी माहौलियाती मसाइल और ख़ास तौर पर पीने के पानी के बहरान से लड़ रही होती हैं और वो कई घंटों का सफर करके कुओं और दीगर जगहों से पानी लाने का इंतजाम करती दिखाई देती हैं। हीरोइन के ड्रामे में दो मुख्तलिफ रूप हैं। एक रूप में लोग उन्हें घर की मेहनत कश और खामोश तबीयत लड़की देखेंगे और दूसरे रूप में शायकीन उन्हें परिंदों, जानवरों, खेतों और खलियानों से मोहब्बत करने वाली लड़की के तौर पर देखेंगे। ड्रामा सीरियल इश्क है। इश्क है ए आर वाई का heart touching love story serial है। एक दौर था कि pakistanidrama को आला मेयार, उम्दा कहानियों और माशरती मसाइल का खूबसूरती से अहाता करने पर न सिर्फ वतन अजीज बल्कि भारत तक में पसंदीदगी की निगाह से देखा जाता था और उनका तोती सारे जहां में बोलता था। लोग तफरी के इस नादिर मौका से भरपूर तरीके से लुत्फ़ अंदोज हुआ करते थे। इसी तरह का ड्रामा इश्क है भी आपको ऐसे माहौल की याद दिला गया। ड्रामे में दानिश तैमूर और मिनाल खान एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, लेकिन मिनाल खान के घर वाले उनकी मोहब्बत के खिलाफ हैं। जब मिनाल खान के अहले खाना को पता चलता है कि वो दानिश तैमूर से प्यार करती है तो वो उसकी शादी तय कर देते हैं। फिर दानिश उससे जबरदस्ती निकाह कर लेता है। ड्रामा सीरियल दोबारा। दोबारा 2021 का हार्ट टचिंग सीरियल है। ये बदलती सोच के लिए देखना बेहद जरूरी है। ड्रामा दोबारा में माशरे के एक ऐसे पहलू को उजागर किया गया है जिसमें बेवा औरत दोबारा शादी करती है। इस हवाले से सोशल मीडिया सार्फिन की जानिब से मुख्तलिफ तरह के तबसरे किए जा रहे हैं। ड्रामा दोबारा में मेहरुन्निसा का किरदार पाकिस्तानी माशरे की बहुत सी रिवायात को चैलेंज कर रहा है। ये ड्रामा एक ऐसी लड़की की जिंदगी पर मबनी है जो कम उम्री में अपने से बड़ी उम्र के शख्स के साथ शादी के बाद अपने शौहर की मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारने पर मजबूर होती है। कैसे कपड़े पहनने हैं, कैसा मेकअप करना है, कहाँ जाना है, किससे मिलना है, ये फैसला भी वो नहीं बल्कि उसका शौहर करता है। ऐसे में बहुत से ख्वाब और ख्वाहिशें उसके दिल में ही कहीं दफन हो जाती हैं। ड्रामे में बिलाल अब्बास और हदीका कियानी मेन रोल में है। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन जो कि हार्ट टचिंग ड्रामास पर मबनी था। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज।